राजनीति में कहा जाता है कोई किसी का सगा नहीं, कोई किसी का दुश्मन नहीं। हर कोई यहाँ पर अपने अपने राजनीति को लेकर के साथ आते हैं और हर किसी के लिए दरवाजा यहाँ खुला होता है। जी बिल्कुल, आपने सही सुना। एक तस्वीर देखिए और इस तस्वीर के जरिए समझिए बिहार की राजनीति में क्या बड़ा हुआ है और क्या बड़ा होने वाला है। जी बिल्कुल, सबसे पहले इस तस्वीर को देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। इस तस्वीर को भारतीय राजनीति में दशकों तक याद किया जाएगा। एक तरफ जहां बिहार के मुखिया CM nitish kumar नजर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ mokama में जीत हासिल करने वाली अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी नजर आ रही है। नीलम देवी हाथ में गुलदस्ता लिए हुए भेंट करने के लिए CM nitish kumar के आवास पर पहुंची हैं। जी बिल्कुल, ये बड़ी तस्वीर है बिहार की राजनीति के लिहाज से। जिस तरीके से आपको पता होगा अनंत सिंह और nitish kumar दोनों एक दूसरे के दूरविरोधी रहे हैं और अनंत सिंह के समर्थक लगातार CM nitish kumar पर ये आरोप लगाते रहे हैं, ललन सिंह पर आरोप लगाते रहे हैं कि उन्होंने ही अनंत सिंह को फंसाया है। ऐसे में देखिए, अनंत सिंह की पत्नी अब mokama विधानसभा की विधायक बन चुकी हैं, वहां से जीत चुकी हैं, महागठबंधन की प्रत्याशी थी। अब देखिए नीलम देवी अब CM nitish kumar से मिलने के लिए पहुंची हैं। उनके आवास पर किस तरीके से दोनों के चेहरे पर मुस्कान साफ तौर पर देखा जा रहा है। इसीलिए कहते हैं ये भैया बिहार की राजनीति है, यहाँ में पल पल बदलते हवा और राजनीति के बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता है। जी बिल्कुल, इस तस्वीर से संदेश स्पष्ट है जिस तरीके से बाहुबली अनंत सिंह लगातार जेल में है, अब उनकी पत्नी mokama की गद्दी को संभालेगी। mokama में अब उनकी पत्नी नीलम देवी राज करेगी। ललन सिंह की पत्नी सोनम देवी को नीलम देवी ने 16,707 वोटों से हरा दिया है। ये महागठबंधन के लिए, तेजस्वी यादव के लिए बड़ी बात है। हालांकि देखिए, जिस तरीके से भाजपा ने वहां फाइट किया है, लगातार जो फाइट वोटरों की बात करें, उन्होंने ललन सिंह के पत्नी सोनम देवी यानी कि भाजपा पर भी अच्छा भरोसा जताया है। अब ये तय हो गया है कि नीतीश कैबिनेट में अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी भी शामिल होंगी, क्योंकि जिस तरीके से अगर हम बात करें, जिस तरीके से बिहार में मंत्री बनाए गए थे अनंत सिंह के बेहद करीबी जो दाहिने हाथ कहे जाते हैं कार्तिक मास्टर, उनको बिहार के nitish kumar ने कैबिनेट से बाहर का रास्ता दिखाया था। अब देखिए, अब उनकी पत्नी को नीतीश कैबिनेट में शामिल कराने की बात जोरों पर पकड़ रही है। अनंत सिंह की पत्नी का मंत्री बनना इसीलिए भी तय माना जा रहा है कि अनंत सिंह के करीबी एमएलसी कार्तिकेय कुमार मंत्री पद से इस्तीफा दे चुके हैं। चूंकि नीलम देवी पर वैसा कोई आपराधिक मामला नहीं है जिससे उनको मंत्री बनाने से बाधा हो या फिर अनंत सिंह के जेल में है, वो चाहते हैं कि सत्ता की चाबी उनके पास रहे। तो देखिए, अनंत सिंह जेल में रहें या ना रहें, सत्ता की चाबी उनके पास mokama की रहेगी। और बिहार में देखिए अब मंत्री भी बनने जा रही हैं नीलम देवी। इस तस्वीर से आप समझ सकते हैं कि बिहार की राजनीति में क्या हुआ है और क्या होने वाला है और ये तस्वीर क्यों बड़ी तस्वीर है, जो लगातार हम आपको बार-बार कह रहे हैं कि बिहार की राजनीति में ये तस्वीर को दशकों तक याद किया जाएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, फिर मिलते हैं किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।